गाइस कैरन एनरजी का ये टॉपिक हम लोग को देखने को मिल रहा है इस कमपनी का हला कि हमने इस टॉपिक को पहले कई बार जो है वो डीटेल में डिसकस कर चुके हैं बट सबसे पहले जो में जो आपके लिए काम की चीज है वो रेट्रोस्पाक्टिव टैक्जेशन ये जा काफी important topic है देखिए generally हम लोग क्या देखते है सरकार जब tax लगाती है तो सरकार क्या बोलती है आज की तारीक है आज की rate हम लोग को देखने को मिल रही है ये present date आज की rate आज की तारीक हम लोग को देखने को मिल रही है तो सरकार आज एक कानून लेकर आई बट सरकार क्या ब मुलती है कि future में इस इस फलाना फ़लाना तारीख को tax जो होगा वो इस फलाना फ़लाना प्रडट्प से इतना percent हो जाएगा. जनररली सुना है अपने ही वाली बात? जो भी कानून आता है, सरकार बोलती है न कि आने वाले समय से ये कानून लागू होगा, आने ये इस तारीक से कानून लागू होगा? यही बात होती है जनररली. बट, retrospective कानून जो होते हैं, वो ऐसे नहीं होते हैं, retrospective के taxation जो होते हैं, वो ऐसे नहीं होते हैं, कैसे होते हैं, जैसे कि आज की तारीक है, present date ही है, हम लोग को आज की तारीक देखने को मिल रही है, तो सरकार बोलती है कि आज की तारीक से, पिछले 5 साल से, याने कि आज की त से आज की रेट में कानून लेकर है कानून कब आया आज की रेट में आया बट सरकार बोलती है कि आज की तारीक से आने वाली तारीक में यह कानून लागू नहीं होगा पिछली तारीक से पिछले पात साल पहले से यह कानून जो है वो लागू माना जाएगा अब आप countries इस retrospective taxation का इस्तमाल जो है वो किस चीज के लिए करती है कि उन्हें अगर लगता है कि अरे यार उनके taxation में कुछ गड़बड़ी है तो अपनी गड़बड़ी को ठीक करने के लिए करती है क्योंकि इन ही गड़बड़ी के कारण हमें देखने को के लोगबग जो होते हैं कंपनी सो होती है वो benefit कमारी होगी और वो आज की rate में पात साल बात पता लगा तो सरकार जो आज की rate में जो amendment करती है वो ये करती है कि ये लागू होगा पात साल पहले से ही यानि कि अपने previous कानूं को ही amendment कर देती है अब इसमें problem क्या होती है जैसे कि अब उस problem को भी आपको समझा दो जैसे कि और बहतर तरीके से topic आपको समझ में आए problem ये होती है देखिए अगर tax हम लोग को देखने को मिल रहा है कि एक व्यक्ती ने एक फलाना ex product सरकार ने बोला कि ex product पर हम tax जो है वो 10% का लगाएंगे चार्ज करेंगे ठीक है अब सरकार को ये 20% करना था बट गलती से मैंने मान लिया कि figure में गलती होगी दो की जगा एक डल गया तो वो 10% हो गया और फिर जब सरकार ने बाद में जाकर पात साल बाद review किया तब सरकार को लोगा अरे यार ये तो 20% होना चाहिए तो 10 कैसे हो गया सरकार ने बहुत हम चेंज कर रहे हैं अब इसको 20% माना जाएगा मतलब की पिछले 5 years में जिन भी लोगों ने इस particular x के product पर tax जो है वो 10% दिया होगा अब उन सभी लोगों को extra याने कि आने वाले साल में आने वाले financial year में इस पुराने पिछले साल का जो balance से वो pay करना पड़ेगा यानि कि इसका इंटू 2 कर दो आप 10% का double है न तो आप उनको 20% पे करना पड़ेगा सभी को जितना tax उन्होंने पिछले 5 साल में पे किया था उसका multiple है तो यह मैं सर्फ example दे रहा है ऐसा कुछ नहीं है यह अलग-अलग type यह होते हैं बड़ आपको समझाने के लिए कि सरकार इस प्रकार से पुरानी चीज़े चेंज कर देती हैं और इसकी liability उन्हीं लोगों पर आती जन्हों ने अल्रड़ी इस चीज़ को यूज किया होता है next financial year में right same चीज हुआ है अभी यह घटना जो घटी थी यह घटना हमें देखने को बली थी कि kern energy करके एक company के साथ जो है वो घटी थी यह highlight होती है ऐसे तो काफी सारी companies के cases है पड़ यह international मामला जो है वो चला गया था तो इसलिए अभी मैं आपको उस मामले के बारे में भी बताऊंगा जिससे कि यह retrospective taxation का topic आपको अच्छे से सब्सक्राइब है अब मैं उमीद करता हू टॉपिक तो आपको clear होई गया होगा and country जो है वो generally मैंना आपको बताई दिया कि इस route का इस्तेमाल करती है कि इस purpose के लिए अपनी गल्तियों को correct करने के लिए and retrospective taxation जो है यह companies को hurt करता है काफी जादा right अब company ने जानके या अन जाने में अगर tax को गलत तरीके से interpret करके अपन company ने loophole का इस्तेमाल किया हो या ना किया हो उससे matter नहीं करेगा company के उपर तो आगे चलकी यह liability तो आएगी आएगी तो इसलिए company को जो है वो बड़ा नुकसान होता है इन सब चीजों के कारण अब देखिए guys यह case study हम लोग करते है केरन energy को लेकर यह topic तो आप symbols ही जीज पह आता हूँ 2012 का retrospective tax law इसका use जो है वो इंडिया ने किया था इस company के अगेंस्ट कैरन energy के अगेंस्ट तो कैरन energy ने Indian government को challenge किया कि इंडिया जो है वो इस company से हम लोग जो है कैरन से taxes जो है वो ले रहे हैं और 2012 के retrospective tax law को लाकर हम इस particular company से taxes जो है वो चार्ज कर रहा है और 2014 में Indian tax department ने demand करी 10,247 क्रोड taxes की Indian tax department ने हमने बोला इस company से कि आप 10,247 क्रोड 10,247 क्रोड रुपीज जा टैक्स की दौर पर pay करें फिर next year 2015 में Karen energy PLC इसने क्या किया इसने international arbitration पर चली गई permanent court of arbitration पर Indian government के against फिर Indian government ने आपको पता हूँ गईज कि अपना amendment जो है वो कर दिया इस particular tax को जो है 2012 के retrospective tax को जो है वो end कर दिया Indian government ने और कहा कि Karen से एकत्र किये गए 7,900 क्रोड रुपीज ये वापसी जो है वो इनको दे दी जाए इनको return जो है वो कर दिये जाए तो refund जो है वो करने की बात की गई तो retrospective taxation के बारे मैं आपको already जो है वो पढ़ाई दिया बता दिये तो देखो आसान और simple शब्दों में पूरा मुद्दा हम हम लोग को ये देखने को मिला था कि Karen Energy और इंडिया के बीच में यही case चला था इंडिया ने Karen Energy के उपर retrospective tax लाकर उसके उपर impose कर दिया था taxes impose कर दिये गए थे 10,000 something करोड रुपीज के और अब Karen Energy जो है वो court चले गए international court पे जो है वो चले गई permanent court of arbitration नीदर लैंस पे चले और वहाँ पर जो है वो इंडियन गोर्मेंट इस case को हार गई और case को हारने के बाद हम लोगों ने 2012 के retrospective tax law को हटा दिया खतम कर दिया रद कर दिया और रद करने के बाद हमने order pass कर दिया कि Karen Energy को पैसा जो है वो लटा दिया जाए और December 2020 में यही चीज हम लोग को देखने को मिली थी तो यह चीज था गाइस पूरा overall topic जिसके बारे में एक आपको idea होना चीए और अभी यह topic जो news में आया था वो इसलिए आया था क्योंकि Indian government का और Karen Energy का एक सहमती हुई है कि एक entity के माध्यम से या public public sector undertakings वगएर जो हम लोग को entities वगएर जो हम लोग को देखने को नह को है वो कर दिया जाएगा तो यह चीज है गाईस जिसके बारे में आपको basic सी जानकारी एक general idea होना चाहिए बट main चीज जो काम की है इस topic में examination point of view से वो है retrospective taxation आपको समझने के लिए अब थोड़ी सी चर्चा कर लेते permanent court of arbitration की कुछ facts जो है वो जान लेते है permanent court of arbitration से related तो य पहेग नीदरलाइंट्स में intergovernmental organization है जो की international community को serve करती है जैसे अगर कोई भी disputes वगरा होते हैं किसी भी चीज से related राइट जैसे आपस में एक company और country के taxes के बीच में dispute हुए example के तौर पर तो वो disputes है हो यहाँ पर settle किये गए इवन अलग-अलग countries के बीच में एक countries और दूसरी country यहाँ निके X और Y country के बीच में भी अगर कोई dispute होता है तो यह dispute भी जो है वो resolve किया जाता है permanent court of arbitration के अंदर तो यह basic सा fact है जिसके बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए और इसके जो भी decision होते है उसको awards कहा जाता है और इसके decision होते हैं सभी parties के ऊपर तो यह point आपको ध्यान में रखना है कि permanent court of arbitration के जो decisions होते हैं या awards जो होते हैं वो binding nature के होते हैं मतलब कि इसके द्वारा दियेगा decision को follow करना mandatory होता है तो यह था पूरा वोल टॉपिक उमीद करता हूँ अच्छे से आपको समझ में आ चुका होगा